kahaniyon ki kyari में आज की कहानी है आंध्रप्रदेश की लोक कथा कालहस्ती मंदिर की कथा। कहते हैं कि नील और फनेश नाम के दो भील लड़के थे। उन्होंने शिकार खेलते समय वन में एक पहाड़ी पर भगवान शिव की मूर्ति देखी। नील उस मूर्ति की रक्षा के लिए वहीं रुक गया और फनीश लौट आया। नील ने पूरी रात मूर्ति का पहरा इसलिए दिया ताकि कोई जंगली पशु उसे नष्ट न कर सके। सुबह वह वन में चला गया। दोपहर के समय जब वह लौटा तो उसके एक हाथ में धनुष, दूसरे में भुना हुआ मांस, मस्तक के केसों में कुछ फूल तथा मुंह में जल भरा हुआ था। उसके हाथ खाली नहीं थे, इसलिए उसने मुख के जल से कुल्ला करके भगवान को स्नान कराया, पैर से मूर्ति पर चढ़े, पुराने फूल व पत्ते हटाए, बालों में छिपाए फूल मूर्ति पर गिराए तथा भुने हुए मांस का टुकड़ा भोग लगाने के लिए रख दिया। दूसरे दिन नील जब जंगल गया तो वहाँ के कुछ पुजारी आए। उन्होंने मंदिर को मांस के टुकड़ों से दूषित देखा। उसने मंदिर की सफाई की तथा वहाँ से चले गए। इसके बाद यह क्रम रोज चलता रहा। नील रोज जंगल से यह सामग्री लाकर जल चढ़ाता और पुजारी उसे साफ कर देते। एक दिन पुजारी एक स्थान पर छिप गया ताकि उस व्यक्ति को पता लग सके कि रोज रोज मंदिर को दूषित करके कौन जाता है। उस दिन नील जब जंगल से लौटा तो उस मूर्ति में भगवान के नेत्र दिखाई दिए। एक नेत्र से खून बह रहा था। नील ने समझा कि भगवान को किसी ने चोट पहुंचाई है। वह धनुष पर बाण चढ़ाकर उस चोट पहुंचाने वाले व्यक्ति को ढूंढने लगा। जब उसे कोई नहीं मिला तो वह कई प्रकार की जड़ी बूटियां ले आया तथा वह भगवान की आँख का उपचार करने लगा, परंतु रक्त की धारा बंद नहीं हुई। तभी उसे अपने बुजुर्गों की एक बात याद आई। मनुष्य के घाव पर मनुष्य का ताज़ा चमड़ा लगा देने से घाव शीघ्र भर जाता है। नील ने बिना हिचक बाण की नोक घुसाकर अपनी एक आंख निकाली और उसे भगवान के घायल नेत्र पर रख दिया। मूर्ति के नेत्र से रक्त बहना तत्काल बंद हो गया। छिपे हुए पुजारियों ने जब यह चमत्कार देखा तो वह दंग रह गया। तभी मूर्ति की दूसरी आंख से रक्तधार बहने लगी। नील ने मूर्ति की उस आंख पर अपने पैर का अंगूठा टिकाया ताकि अंधा होने के बाद वह टटोल कर उस स्थान को ढूंढ सके। इसके बाद उसने अपना दूसरा नेत्र निकाला तथा उसी मूर्ति की दूसरी आंख पर लगा दिया। तभी वह स्थान अलौकिक प्रकाश से भर गया। भगवान शिव प्रकट हो गए तथा उन्होंने नील का हाथ पकड़ लिया। वे नील को अपने साथ शिवलोक ले गए। नील का नाम उसी समय से कन्नप पड़ गया। पुजारियों ने भी भगवान तथा भोले भक्त के दर्शन किए तथा अपने जीवन को सार्थक किया। कन्नप की प्रशंसा में आदि शंकराचार्य जी ने एक श्लोक लिखा है। रास्ते में ठुकराई गई पादुका ही भगवान शंकर के अंग झाड़ने की कूची बन गई। कुल्ले का जल ही भगवान का दिव्याभिषेक जल हो गया। मानसी नैवेद्य बन गया।
अहो, भक्ति क्या नहीं कर सकती। इसके प्रभाव से एक जंगली भील भी भक्त वंशज बन गया। मंदिर के मुख्य स्थान पर भगवान शिव की लिंग रूप की मूर्ति है। यही वायु तत्व लिंग है, इसलिए पुजारी भी इसका स्पर्श नहीं करते। मूर्ति के पास स्वर्ण पट स्थापित है, उसी पर माला इत्यादि चढ़ाकर पूजा की जाती है। इस मूर्ति में मकड़ी, हाथी तथा सर्प के दांतों के चिन्ह स्पष्ट दिखाई देते हैं। कहा जाता है कि सबसे पहले मकड़ी, हाथी तथा सर्प ने भगवान शिव की आराधना की थी। उनके नाम पर ही श्री कालहस्तीश्वर नाम पड़ा। श्री का अर्थ है मकड़ी, काल का अर्थ है सर्प अथा हस्ती का अर्थ है हाथी।